नमस्कार, मैं हूं अनीश कुमार सिंह। तो आज हम लोग study2swag में जुड़ चुके हैं। आज की टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो चलिए बात करते हैं। नाउ पिछले कुछ दिनों पहले आपने नोटिस किया होगा कि बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश हुए हैं जहां पर ये लिखा है कि चाइना की जो न्यूक्लियर submarine है इसके साथ एक बड़ा डिजास्टर हुआ है और 55 Chinese Navy के ऑफिसर और सोल्जर दोनों मारे गए हैं एक हादसे में। यहाँ पर आप देख पाओगे इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। 55 about Chinese nuclear submarine dead caught in a trap for USA arrive ship. Basically ये रिपोर्ट किया गया है कि Yellow Sea के आसपास चाइना ने एक ट्रैप बिछा रखा था यूएस submarine के लिए, मगर जो ट्रैप था ना वह Chinese submarine के ही एक्टिव हो गया, जिसकी वजह से 55 Chinese Navy के लोगों की मौत हो गई। नाउ इससे रिलेटेड आर्टिकल आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, बट अभी के लिए ना जब चाइनीज गवर्नमेंट से पूछा गया कि क्या आपकी न्यूक्लियर submarine के साथ एक catastrophic failure हुआ है, 55 लोगों की आपके मारे गए हैं अपनी नेवी के, तो इनको लेकर ना Chinese Navy ने, चाइनीज गवर्नमेंट ने ये कहा है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। चाइना का अभी के लिए देखिए क्लियर स्टैंड है कि नथिंग लाइक दिस हैपेंड। ये जो न्यूज आ रही है ना, जिसका सोर्स बताया जा रहा है यूके के इंटेलिजेंस, सबसे पहले यूके की इंटेलिजेंस सोर्स से ही ये न्यूज़ सामने आई। बाद में यूके के जो मीडिया है प्राइमली द टाइम्स, इससे पहले सबसे पहले इस न्यूज़ को कवर किया कि चाइना ने खुद के नेवी को मार दिया with trap seats for us a and British Wales. तो इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या हुआ है यहाँ पर और कैसे ये वेस्टर्न मीडिया को इतना इंटरेस्ट आती है पार्टिकल को केस को लेकर। बहुत कुछ जानने को मिलेगा यहाँ पे। Chinese submarine की जो कहानी अभी जो आज के समय बताई जा रही है ना, वहां पर आने से पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी ऐसा incident रिपोर्ट किया जाता है ना, तो यहाँ रशियन के साथ ना चाइना के साथ वेस्टर्न मीडिया बहुत ही इंटरेस्ट हो जाता है। अब इंटरेस्ट इसलिए क्योंकि देखो जियो पॉलिटिक्स है, यहाँ पे देखोगे ना रसिया और चाइना बहुत ही बड़े अन्विष हैं वेस्टर्न कंट्रीज के। जियो पॉलिटिक्स टर्म की मैं बात कर रहा हूँ ना, तो दूसरा एस्पेक्ट ये भी आता है, क्या दोनों कंट्रीज, इसका इतिहास रसिया चाइना दोनों का इतिहास है कि जब इनका मिलिट्री में लॉस होता है ना तो कई हफ्तों तक ये बताते नहीं है। उसके बाद इनके प्रेसिडेंट या बाकी जो गवर्नमेंट है के लोग हैं वर्ड मेट करते हैं कि जी हाँ हमारा नुकसान हो गया, हमारे कई लोग मारे गए। नाउ रसिया के केस में अगर हम देखें ना, तो जैसे ही चाइना की ये न्यूज़ सामने आई कि न्यूक्लियर submarine का हादसा हो गया, सीधा लोगों को याद आया रसिया के kursk submarine disaster का।
अब यहाँ पे आप कहोगे यह kursk submarine disaster क्या है, कौन सा है? देखिए, रसिया की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर submarine थी जिसका 2000-2001 के आसपास एक बड़ा हादसा होता है। हुआ भी बेसिकली क्या, क्योंकि देखो अगस्त 2000 में ना रसिया की न्यूक्लियर submarine जो नॉर्दर्न एरिया के आसपास ट्रेवल कर रही थी, इस submarine के अंदर जो एक टॉर्पीडो था, टॉर्पीडो आप कह लीजिए अंडर वाटर मिसाइल की तरह काम करता है। तो यह जो इसका submarine के अंदर टॉर्पीडो था ना, ये submarine के अंदर ही फट गया, जिसकी वजह से 100 से अधिक रसिया के नेवी के लोगों की मौत हो गई। ये एक बड़ा डिजास्टर था। जब ब्लास्ट हुआ ना तो न्यूक्लियर submarine के अंदर इसकी जो आवाज़ थी नॉर्वे तक पहुंची, स्वीडन तक पहुंची, यूरोप के कई जो देश थे उनके रेडार्स ने ये ब्लास्ट को रिसर्च एवं रजिस्टर कर लिया और इन सभी कंट्रीज ने रसिया के हेल्प करने की ऑफर दिया कि हम आपकी हेल्प करेंगे जो आपकी ये न्यूक्लियर submarine में बड़ा डिजास्टर हुआ है। तो रसिया ने साफ-साफ मना कर दिया कि रसिया का एक्चुअली ऐसा कई हफ्तों तक ना ये बात एक्सपेक्ट ही नहीं की कि हमारे साथ कोई न्यूक्लियर submarine का बड़ा हादसा हुआ है। और सबसे अजीब बात है कि देखिए उस टाइम सन 2000 में मैं बात कर रहा हूँ, तब पुतिन, व्लादिमीर पुतिन नए नए प्रेसिडेंट बने थे, इनका पहला जगह था यहाँ पर, और उसी टाइम ये बड़ा हादसा हो जाता है। और व्लादिमीर पुतिन जब ये हादसा हुआ था ना तब ये छुट्टियां मनाने गए थे ब्लैक सी आस के ब्लैक सी के आसपास, और बाद में ना रिपोर्ट ये किया गया था कि यहाँ पे हादसा हो गया, 100 से अधिक ऊपर से रसिया के नेवी लोग मारे गए। व्लादिमीर पुतिन ने अपनी छुट्टियां खत्म नहीं की और उन्होंने अपनी छुट्टियों को पूरा कंप्लीट करके वो वापस लौटे ड्यूटी पर। और फिर कई हफ्तों के बाद ना रसिया ने फाइनली ये बात एक्सेप्ट करी कि हाँ जी हमारा न्यूक्लियर submarine थी जो उनके हादसे में ख़त्म हो गई, और उसमें टोटल 118 से जो क्रू मेंबर थे यहाँ पर आप देख पाओगे सबकी मौत हो गई। और ये एशिया हिस्ट्री में एक्चुअली देखो आप कह लीजिए नेवल हिस्ट्री में सबसे बड़ा submarine accident है। तब से लेकर आज तक इस एक्सीडेंट का एक बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट पड़ा था पुतिन पर। पुतिन के सामने एक बड़ा चैलेंज खड़ा हो गया। यहाँ पर आप देख पाओगे इस पर कई किताबें लिखी गई है, कई मूवी बनी है और टीवी शो में बन चुके हैं। इस पर ना देखो, इस पर अगर आप ट्विटर या यूट्यूब पर सर्च करोगे ना कुर्स्क टेलर्स, तो इस पर अगर आपको मूवी तक की टेलर दिखने को मिल जाएगी। बहुत कुछ मटेरियल आपको अवेलेबल मिलेगा। तो ना हम लोग चाइना की ये एक्सीडेंट की बात करते हैं, तो ये कैसे हुई देखो, बेसिकली जो Yellow Sea है ना, Yellow Sea अगर मैं आपको दिखाऊं मैप में दिखाता हूँ, देखो इधर यहाँ पे आपको नॉर्थ कोरिया देखने को मिलेगा और इधर है साउथ कोरिया, और चाइना के बीच में आपको मिलेगा। एल ओ सी इन इलाके में ना चाइना ने बहुत सारे अंडर वाटर माइंस और अंडर वाटर ऑप्टिकल बिछाए रखी थी। ये सब इसलिए बिछाए थे कि देखो कल को मान लीजिए यूएस या इवन साउथ कोरिया की सब submarine अगर चाइना के करीब आने की कोशिश करती है ना तो उनको डैमेज हो जाए, अंडर वाटर इनको काफ़ी लॉस हो जाए। तो ये देखो ये जो है ना सिस्टम चाइना ने बिल्ड कर रखा था अपने आसपास, उसी सिस्टम के एक माइंस ने या फिर आप कह लीजिए ऑप्टिकल्स ने इन न्यूक्लियर submarine को हिट कर दिया। और उसके बाद ना ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि जो oxygen सिस्टम था ना submarine के अंदर, वहाँ पे ना माल फंक्शन हुआ और सिस्टम प्रॉपर्ली काम करना बंद कर दिया। और देखो उसकी वजह से ना ये हमारा सोल्जर जो submarine था वो डिजास्टर हो गया और हमारे कई सोल्जर्स मारे गए। अब देखो ये चाइना का जो बात है ना वो अपना कई बातें छुपाने की कोशिश कर रहा है ना। इसके अगर आगे कुछ टॉपिक्स आती है ना इससे रिलेटेड तो मैं आपको ज़रूर नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट।